Hello friends, welcome to my Saifie's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसान सी रेसिपी, जो ना तो ज़्यादा मसाले जाएंगे इसमें, आसानी से बन जाती है ये। और ये हरी मिर्च की सब्ज़ी है, इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं होगा। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमारा ऑयल गर्म हो गया है। इसमें आप इसे कढ़ाई में ही बना सकते हैं, पैन में बना सकते हैं, किसी में बना सकते हैं आप इसे। तो हम इसमें सबसे पहले डालेंगे ज़ीरा। तो ज़ीरा हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून और इसमें डालेंगे प्याज। ये हमारे 2 प्याज डाइस किए हुए, ये हम इसमें डाल देंगे। इनको हम अच्छा सा लाइटली ब्राउन कर लेंगे, इनको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। फ्रेंड्स, भिंडी सबको ही पसंद आती हैं, ज़्यादातर मोस्टली सभी पसंद करते हैं इनको। और ये बहुत तरीके से बनाई जाती हैं, लेकिन आज हम इसे बहुत आसान तरीके से बना रहे हैं और ये खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगती हैं। ये देखिए, हमने हल्का सा सौटे कर लिया है अपनी अनियन को। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। ये हमारी हरी मिर्च हैं, 7-8 हरी मिर्च हैं ये। वैसे आप जितना तीखा खाते हैं उतनी डालिए, लेकिन मैंने यहाँ 7-8 मिर्चें इस्तेमाल की हैं। और इसमें अब मैं डालूंगी ये हमारी 700 ग्राम भिंडी है ये हमारी। अब हम इनको 5-6 मिनट के लिए हम इनको ऐसे फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक। 2 टीस्पून हमारा इसमें नमक जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे 5-6 मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसमें डालेंगे ये 2 टमाटर जो हमने रफली चॉप कर दिए हैं। 2 टीस्पून हमने मैंगो पाउडर डाल दिया है इसमें और हम इसको अच्छे से चला लेंगे। और फ्रेंड्स, अब हम इनको ढक के पकाएंगे 5 मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स, 6 मिनट हमारी हो चुकी हैं। अब हम लिड हटा के देखते हैं। ये देखिए, हमारी भिंडी अब लगभग तैयार हो गई हैं। ये देखो, अच्छे से गल गई हैं ये देखिए, बहुत अच्छे से गल गई हैं ये। और ऑयल भी इनमें ऊज आउट हो गया है। ये कितने अच्छे से बन गई हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी भिंडी बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट्स करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर मेरी वीडियो आपको सभी पसंद आती हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, take care, bye bye.